Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम आम की कढ़ी कैसे बनानी है वो देखेंगे, जिसे fajeto भी बोलते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होता है और उसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आम की कढ़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने जो मैंगो सीड्स होता है वो लिया है। तो जब भी आप मैंगो खाने के लिए या आम रस बनाने के लिए जब उसे कट करते हैं तो उसकी जो गुठलियाँ होती है उसे पूरी तरह से साफ नहीं करना है। आप देख सकते हैं गुठली के ऊपर इस तरह से थोड़ा सा मैंगो पल्प लगा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह की पांच आम की गुठलियाँ ली है। इसे एक बॉल में निकाल लेंगे और इसमें अराउंड एक से दो ग्लास जितना हम पानी डालेंगे। नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी ही लेना है। अब हाथ को अच्छी तरह से धो लेना है और गुठलियों को हम इस तरह से मसल के साफ कर लेंगे ताकि इसके ऊपर जो भी मैंगो पल्प लगा है वो पानी में आ जाएगा। अगर आपके पास समय है तो आप इस तरह से पानी डाल के गुठलियों को आधे घंटा रहने दे और उसके बाद साफ करोगे तो आसानी से वो साफ हो जाती है। तो इस तरह से जो आम की गुठलियां है उसे अच्छी तरह से साफ कर लेना है। आप देख सकते हैं इस तरह का ये पानी बनकर तैयार हो गया है। अभी हम ये पानी का इस्तेमाल करके कढ़ी बना रहे हैं, लेकिन अगर आप आम रस बनाते हैं तो नॉर्मल पानी इस्तेमाल करने के बदले आप अगर ये वाला पानी इस्तेमाल करेंगे तो आम रस बहुत ही अच्छा और गाढ़ा बनता है। तो अब हम इसमें बाकी की सामग्री डाल देंगे। तो सबसे पहले तीन से चार चम्मच जितना बेसन डालेंगे। इसी के साथ तीन चम्मच दही डालेंगे। दही ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर जो दही हम इस्तेमाल करते हैं वो थोड़ा खट्टा लेंगे। वन फोर्थ कप जितना हम इसमें आम रस डालेंगे। अगर आपके पास आम रस है तो डालें, नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। अब हम इसे हैंड ब्लेंडर की मदद से अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह का ये मिश्रण बनकर तैयार हो गया है। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें दो चम्मच जितना देसी घी गरम करने के लिए रखेंगे। आप चाहे तो घी और तेल मिक्स करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब घी गरम हो जाए तब गैस की आंच धीमी कर दे और इसमें थोड़ी सी राई डाले। राई चटक जाए उसके बाद हम इसमें जीरा डालेंगे। इसी के साथ तीन से चार लौंग और एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा डालें। एक सूखी लाल मिर्च और थोड़े सूखी मेथी के दाने डालेंगे। इसे थोड़ा सौते कर ले। चुटकी भर हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तड़का जले ना, उस बात का आपको खास ध्यान रखना है। अब जो बेसन वाला मिक्सचर हमने बनाकर रखा है वो इसमें डाल देंगे। गैस की आंच मीडियम टू हाई कर देंगे और जरूरत अनुसार इसमें पानी डालेंगे। मैंने अराउंड हाफ कप जितना पानी इस्तेमाल किया है। अब इसमें मसाले करेंगे तो थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें और इसी के साथ एक बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। आप चाहे तो चीनी के बदले गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको कढ़ी को खट्टा रखना है तो आप चीनी या गुड़ कुछ भी नहीं डालेंगे तो भी चलेगा।
इसे हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर अराउंड छः से सात मिनट तक उबालना है और बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। तो अराउंड सात से आठ मिनट के बाद इस तरह का कढ़ी का टेक्सचर आ गया है। हम इसमें थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इसे मिक्स करके गैस बंद कर देंगे। जब आप गैस बंद करो तब कढ़ी का टेक्सचर इस तरह का होना चाहिए। तो ये हमारी आम की कढ़ी बनकर तैयार है। इसे सर्विंग बॉल में निकाल लेते हैं और इसके गार्निशिंग के लिए ऊपर से भी थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। तो ये हमारी आम की कढ़ी या fajeto बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, पराठा, पूरी या प्लेन राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, तो आप भी बनाकर जरूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।